अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। आज हम लेकर आए हैं कच्चे आम की रेसिपी। आइए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने ले लिया था एक कच्चा आम, पुदीना और नमक, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, लाल तीखी वाली मिर्ची और ज़ीरे का पाउडर। आप चाहें तो इसमें ग्रीन मिर्ची का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हमने इसमें ग्रीन मिर्ची नहीं डाला था, लाल तीखी वाली साबुत मिर्ची डाला था। इससे जो हम रेसिपी बनाएंगे इसका कलर बहुत ही अच्छा रहता है। देखिए इस तरह से हमें आम को छील लेना है। हमने एक आम कच्चे आम की बनाई थी। प्लीज़ अगर चैनल पे पहली बार आए हों तो बेल के बटन को दबा बेल के बटन को दबा दें ताकि हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ये देखिए इस तरह से हमें काट लेना है। ये देखिए आप अगर दो से तीन आम की बनाएं तो उसी तरह से जो हमने मिर्ची और लहसुन लिया है वो आप थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा कर लें, लेकिन मिर्ची आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें शामिल कीजिएगा। हमने देसी वाला आम लिया था, ये बहुत खट्टा रहता है। और अगर आपको मीठी, देखिए मीठी चटनी बनाना है तो आप इसमें एक चम्मच शक्कर का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए हमने पुदीना डाला है, लहसुन की कलियाँ डाला है। इसके बाद हमने देखिए तीखी वाली मिर्ची, नमक, आप चाहे तो पिंक नमक भी इसमें शामिल कर सकते हैं। ये देखिए हमने ज़ीरे का पाउडर, अब इसमें थोड़ा पानी डाल के इसे थोड़ा दरदरा पीस लेना है। ये देखिए हमारी kacche aam ki chatni बनकर तैयार है। इस तरह से बनाकर खाएं, बहुत ही मज़े की लगती है। दाल चावल खिचड़ी जिससे भी खाएं बहुत ही मज़े की बनकर तैयार हुई थी। लेकिन आप ज़्यादा बारीक नहीं करिएगा, इस तरह से इसे दरदरा रखना है। प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अगर हमारी रेसिपी आपको पसंद आती हो तो कमेंट करके बताया करें। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।